नमश्कार दोस्तों रोजान राजशुपल दखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथ भी बेल आइकन को प्रेश कर दें ताके दोस्तों आपकी राजसे से जोड़ सभी जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुंश चके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उत्तम शुकों का लाबले शुकें तो आई दोस्तों से कि शाथ आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं 9 जुलाई 2021 के आपके राजशी उपल के बारे में शबसे पहले दोस्तों जिनका भी यश में बर्तिटे है या फिर अनवर्सरी है आप शबी को मारे तरब से देर शारी शुक कमना है तो आई दोस्तों से कि शाथ आप बात करते हैं यह शुमई गराओं की दिदिक एची होंगी क्या क्या यूग बनेंगे और इन्हें शबी क शुमई आपकी राशी पर क्या होगा किन किन से को लेकर यह में आपको शाओ धन्याना होगा और आकर कौन कौन से कारी आपके लिए भागी शलिए होंगे यह शुमई आपका लब लाइफ स्वास के रियर और धनकिस देदी के शिरेंगी शादे दोस्तों बीडियो के शादिती रहेगी और इस दिन आधरा नाम का नैच्छत रहेगा वह दोस्तों इन योग की बात करें तो द्रियो नाम का शुमई यह शाम के चार बचकर 45 मिन तक रहेगा उसको परांद इस दिन वागात नाम का शुमई परहर हो जाएगा दोस्तों इन रहो कल कर शुमई की अर्थात अशुब समय की यह शुमें आपको भी शुब और महत्मुन कारियों को बिलकुल ना करें इसको प्रांदों दिन रावकल के शुमे की बात कर अर्थात अशुब समय की तो दोस्तों यह शुमा ही रहेगा शुब के दर्ज बज़ करें कावन में चले कर तो परके 12 कभी ने चाते कि आप उनसे बैतर करें बदलते लोग बदलते रिष्टे और बदलता मोश्रम चाहे दिखाई ना दे पर महसुस जरूर होते हैं दोस्तों मुझे जिंदगी का इतना तजरुबा तो नहीं पर इतना तो मालूम है कि जोटा आदमी बड़े मोके पर हमेशा का माता है और बड़ा आदमी छोटे शी बात पर ओकाद दिखा देता है लोगों के लिए आप तब तक अच्छे हैं जब तक आप उनकी उम्मेदों को पूरा कर रहे हैं और आपके लिए सब लोग तब तक अच्छे हैं जब तक आप उनसे कोई उम्मिद नहीं रखते हैं दो दोस्तों नियत कितनी भी अच्छी हो दुनिया आपको आपके दिखावे से जानती है और दिखावा कितना भी अच्छा हो उपर वाला आपको नियत से ही जानता है बेजान चीजों को बदनाम करने के तरीके कितने असान होते हैं लोग सुनते हैं छुप छुप कर और कहते हैं की दिवारों के भी कान होते हैं तो चलिए इससे की साथ बात करते हैं आज की राशीफल की देनी राशीफल दोस्तों यह में कुछ पुराने मद्वेद्धुर होंगे तथा आप सी समधों में पुनह मदुरताएंगी आपको बदा दें कि यह में जमकर मेहनत करने का शुम्य ह है दोस्तों आपके विन्हमर स्वभाव से आपकी लोग पर रिताता था साख में भी यह में बृद्धी होने वाली है इसको प्राहन दोस्ते आपकी सावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों किसी किसी समय ठकान वापिर तनाव को विजशे आप में नकार्तम विचार भी हा जिद करें तदा अपनी बनाई हुए नितियों पर भी कारें यह आपके लिए बैतर होंगे और शुप्राहन तोस्तों यह आपके लिए समयोंगे आपको बता दें कि कड़ी मेहनत के बावजुद्धी प्रिस्तितियों में मन चाहा पदलाव नौद एक पन आपके लिए चि बातों को अभी अधिक महतों नौद देते वे आपको काम को करते रहना चाहिए अपने भविश में आगे बढ़ते रहना चाहिए इसको प्रांत दूसरे शमयों आपके लिए समोगे आपको बता दें कि दूसरे खर्चों के सिती बने रहेगी फ्रन्तु आई के श्रोद भी यश्मी बैतर होने वाले हैं इसे दूसरे खर्चों की परिशानी नहीं रहेंगी आपको बता दें कि शंतान की समस्याओं को सुनना और उसका समधान करना उनके आत्मिश्वास को और दिख बढ़ाएगा तो दूसरे जरूरी यश्मी आप उन पर ध्यान दें उनके समस्या आत्मिश्वास कोन रखना आपके लिए अतियाउश्व होगा तो इन पर ध्यान दें बायों के साथ भी सम्मध मदूर बना कर रखें यह आपके लिए श्मी बहतर शाविद होंगे और इसके उपरांत से श्मी आपके लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि अप प्रेतन और अधिक बनाने होंगे आपको बता दें कि अभी आप खुद के प्रती अधिक जागरुक हो रहे हैं इसके वज़ाशेजिये आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं इस बात का फरक करना आपके लिए अशान रहेगा आपको बता दें कि परिवार के शाथ सम्मं ठीक बनाने की यश्मे आपको कोशिच करना चाहिए ये आपके लिए बहुश के लिए बहतर होंगे इसके साथ दोस्तों बजसों की गलतियों में उन्हें डांट फटकार के बजाए फ्यार से समझाने का प्रत्न करें इससे उनका आप विश्वास बढ़ेगा और शवाव को शरल वह पर मधूर बना कर रखें कटूरता पूर्ण वायवार्शी इसके वज़र समाज में आपका जो है चवी इसमे बिगट सकती है या फिर आपकी चवी में इसमे आजा सकती है तो दोस्तों इन पर ज़रूर द्यान दे ये आपके लिए अश्मे भैतर शाबित होंगे और इसके प्रामति अश्वाव में आपके लिए उसमेंगे दोस्तों आपको बदा दें कि जिवन सम्मंदी सबी बातों में किस तरह से संतुला ने बनाए जाए इस पर आपको विचार करना चाहिए और ये आपके लिए चिंता का कारण बनेगा आपको बता दें कि दोस्तों अधिक विचार नों करते हुए अपने किरित्ती करने में आपको ध्यान दने क्या वश्रता होंगी आपको बता दें कि जो समय होंगे आपके लिए मन में बढ़ रहे नकारतों को बिचारों को पिज़े आपके खुद के प्रती ही नकारता बढ़ रही है तो दोस्तों इन पर आपको इसमें रोक लगाना चाहिए इस शकारतों को बिचारें आपके अंदर जो है लाने की कोशिश करना चाहिए इसलिए दोस्तों इसमें आप मेडिरेशन पर जारू ध्यान दे ये आपके लिए बैतर होगी इसे आपको उर्जा और आतमीश्वास में आपके बढ़ने हैं और इसको प्राहन दोस्ते इसमें आपको बता दें कि गरह गोचर हैस में आपको कोई बहत्रिन उप्लावदी भी देने के लिए तत्पर है मित्रों तदा रिष्टेदारों के शाथ अपना भावनोतों के लगाव रखें दोस्तों आपको बता दें कि किसी नई दिकी व्यक्ति की शमसिया को हल करने में आपका कापजी समय वहत्रित भी होगा और इशा करने से आपको आत्मी खुशी और अनुभती भी होने वाली है आपको बता दें कि कोई शौक पुरुन शमाचार मिलने से मन में उदासी रह शकती है दोस्तों कोई शमय धार्मी गत्वा अध्यात में गत्वियों में भी शमय को अत्रित करें इससे आपको शुकून मिलेगा यवाओं को अपने केरियर शमन्दी किसी प्रजक्ट में विफलता मिलने से दोबारा प्रयाश करना पड़ सकता है और इसको प्रजक्ट दोस्तों यशमय आपके लिए समयोंगे दोस्तों आपको बदा दें कि पेसे समधित यदि कोई वयवार हुआ है तो दोस्तों उससे जुड़े कागजात को यशमय समाल कर रखिये फिलाल आप जरूत से अधिक कठोर बन रहे हैं जिसकी वज़े से करीवी समयोंगों में भी दरार आपको नजराएंगी आपको बदा दें कि अपने अंदर बढ़ते हुए गुशे को कावो में रखने की यशमय आपको कोशिक करना चाहिए यह आपके लिए बैतर शाविद होगी आपको बदा दें कि अधिक कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों तुरंत इस पर करवाई शुरू कर दें यह जो शमय होंगे आपके लाबदाएक शाविद होगा यह निवेश आपके लिए लाबदाएक शाविद होगा आपको बता दें कि अधिक कारियों में ग्रह श्तितियां ज्यादा अनुकुल नहीं है इसलिए दोस्तों सांती पुन तरिकेश समय को वहिदित करें शावधनियों को बढ़ते हुए आगे बढ़ें तब ही जाकर आपके शबलता में कोई आच नहीं आने वाली है आपको बत दोस्तों में आकर बिना सोचे समझे कोई भी जो है दूसरों के उजनाओं पर अनुसरां करना आपके लिए इसमें गलत रहेगा तो दोस्तों इन पर आप शावधनी बढ़तें यह आपके आपके केरेट के लिए इसमें बहतर शाविद होंगे और इसको प्रानत दूसरें आपके केरेट के लिए जय समयोंगे आपके वईशाय के लिए समयोंगे आपको बता धें कि वह कारेश्टर पर सब्वारे में अपनी निगरानी में में करवाएं यह आपके वै Hural लूगे दोस्तों इसमीं इस्टाफ आदी पर जो निगरारी रखना आपके लिए यह समें अच्छा मुनाफा होने की समभाना बन रही है। नोगरी में अच्छे कारियों में परगती होंगी। जो इसमें आप उन में लापरवाहि ना परते। किसी परकार की निक्वाइडी होने की अन्संग का बन रही है। और इसको प्रादोस्य अश्में आपके केरेक्ट्रे लिज़े समयोंगे आपको पता दें कि दोस्तों ये श्मय करमचारियों से सम्मधिन कोई शमस्या दूर हो शकती है अगर कोई नया वाईपार या फिर नया काम सुरू करने की कोसिश करें या फिर सुरू करने जा रहे हैं तो अत्यद्विक मेहनत के बाद ही आपके काम बनेगे लेकिन मेहनत करेंगे तो शफलता आपको जरू मिलेगा इसलिए दोस्तों हिम्मत ना हारें तथा प्रयारस करते रहें नोकरी पेशा लोगों को ओफिश का महौल चुए खुश्मा बना आपकी स्थित्री भी बन सकती है तो दोस्तों ये अपने प्रेम शमंदों में किसी अन्य व्यक्ति का हस्त पेक्ष ना होने दे यह आपके लव लाइप के लिए ये बहतर शावित होंगे और इसके प्राहत दोस्तों पार्यों करेवातरों ने ये खुश्मा बना रहेगा प आपके लिए समयोंगे आपको बता दें कि पती पतनी का शुख सांती का कारग मनेगा मित्रों के शादवी मिल जोल तदा गेट टूगेदर सबको खुशी देने वाली है और इसके अगर आपकी स्वास को लेकर बात के नर्थात आपके हैल्थ की तो दोस्तों ये बीपी या और इसके प्रांद स्वास आपका अंतों में उत्तम होगा अगर आप शाधनी को बरतेंगे वैस्ति दिंचरियार रखकर आप और इसमें स्वास और उर्जवान महसूस कर सकते हैं तो दोस्तों जरूर इन पर ध्यान दें ये आपके स्वास के लिए इसमें भागी शाली रह अंकरेगा आश्मानी और भागी शाली अंकरेगा छे